हलो बच्चों जेएमेन दोजाच ओबीस का कुश्चन है 29 जैन का सिफ्ट वण कंसिडर ए सिरीज ओफ स्टेप्स एस सोन अब बॉल इस थ्रोन फ्रम ओ फाइंड दे मिनमम स्पीड ओफ डारेक्ट डारेक्टली जंप टू फिफ्ट मदब यहां से हमें जंप कराना है तो करना है जिसके डारेक्टली इस पर फिफ्ट पर जाए तो आप देखिए अब काउंट कीजिए वान टू त्री फोर फाइव तो यह होडिजेंटल दिस्टे यहां से यहां तो कितना कवर करेगा 2.5 मेटर अभिशो कांट गीज़ वर्टिकल 1 2 3 4 5 मतलब वर्टिकल दिस्टेंस भी कितना कवर करेगा वो 2.5 क्योंको 5 एस्टेप जा रहा रहा तो 5 इंटू 0.5 इसका मतलब इसका कोडिनेट क्या हो जाएगे 2.5 कोमा 2.5 ठीक है तो ज equation of trajectory होता है बच्चो वो निकाल लिए क्योंकि आपने को मालूम नहीं है कि maximum height होगा कि नहीं होगा तो equation of trajectory है na equation of trajectory से आप इसको कर सकते हैं y is equal to x tan theta minus g into x square upon 2 into u square cos square theta ठीक ना इससे हम solve करें अब यहाँ पर बोला गया कि यहाँ प्रोजेक्ट करके पहुंचाना है तो आप मानलेजिए कि यहाँ पर आपने कुछ theta एंगल पर प्रोजेक्ट किया है इसको horizontal से तो theta एंगल पर प्रोजेक्ट किया है और यहाँ का coordinates x y मालूम है आपको 2. 2.5 2.5 ठीक तो आप रख दीजिए आप 2.5 2.5 तो हम लोग क्या करेंगे कि इसको 2.5 और इधर भी 2.5 into tan theta minus g into 2.5 whole square divided by और u हम लोग को यहाँ पर नहीं दिया गया speed पूछा ही गया आपसे देने की जड़ोत नहीं हो तो पूछा गया तो आप यहाँ पर 2 u square और यह cos square theta ओके अब देखिए हम लोग ऐसा कर सकते हैं बच्चोंकि यहाँ 2.5 है यहाँ 2.5 है इधर भी है तो common करके हम लोग कैंसल कर दें तो common करके cancel करते ही क्या हो जाएगा यह यहाँ पर हो जाएगा 2 into u square cos square theta अब इधर से हम लोग 1 minus tan theta is equal to minus 25 upon 2 u square cos square theta बस इसको simplify करते चलना है लास्ट में आपको और थोड़ा काम इस पर करना पड़ेगा तो tan theta minus 1 अभी हाँ पर theta मालूम नहीं है बच्चों है ना मैंने और यह मैंने क्या किया है यहाँ पर minus multiply कर दिया तो minus multiply करते यह minus हो जाएगा यह plus हो जाएगा तो tan theta minus 1 हो जाएगा is equal to 25 upon 2 u square और जो cos square theta है उसको आप sec square theta लिख जीजए और जो u square है इसको इस side में लेके जाएगे multiply करके और इसको इधर लेके आईए denominator में तो u square is equal to 25 by 2 और जो sec square theta होता है बच्चों उसको हम लोग 1 plus tan square theta लिखते है और यह हम लोग क्या कर सकते है tan theta minus 1 को तो tan theta minus 1 को यहाँ पर denominator में लेके आईए दिखिए अब यहाँ पर problem क्या हो गया कि हम minimum तभी निकाल सकते हैं जब यह पूरा minimum होगा क्योंकि यहाँ पर theta नहीं मालूम है है ना तो हम लोग इसको complete को minimum करेंगे तभी निकाल सकते हैं तो आप एक काम करें इसको complete को एक कुछ अलग function मान लीजिए यहाँ पर z तो z is equal to one plus tan square theta upon tan theta minus x और यह जो tan theta है बच्छो इस tan theta को हमें कोई variable मानना पड़ेगा तो इसको मैं capital x लेख देता हूं तो अब यहाँ से z is equal to one plus capital x square upon x minus one अभी यू अपॉन वी का फॉर्म में आ गया बच्छो तो हमें minimum value z के minimum value को लिख्या करना परेगा maximum minimum आप जरूर जानते होंगे maximum minimum में क्या होता बच्छो कि जब हमें किसी भी चीज का maximum value चाहिए होता है तो उसको differentiate करके उसका first derivative zero करना होता है तो यह u by v के फॉर्म में है differentiation ठेक है तो हम लोग यहाँ लिखेंगे x minus one whole square ठेक है और first derivative को आप as it is रखिए ठेक है फिर दूसरे वाले को differentiate कीजिए तो यहाँ पर one को differentiation zero हो जाएगा और x square का two x हो जाएगा फिर minus और फिर हम क्या करेंगे क्या इसको differentiate करेंगे और इसको as it is रखिएगे तो one plus x square into x minus one हो करेंगे तो क्या होगा x का one हो जाएगा और one का zero हो जाएगा तो आप देखिए यहाँ से क्या आपको मालूम होगा two x square minus two x क्योंकि इसको multiply करेंगे इसके साथ और इसके साथ minus one minus x square upon x minus one whole square और equal to zero हम लोगो को करना होगा इसको तो आप इसको equal to zero ही कर दीजे पहले ठेक है तो equal to जैसे zero करेंगे अब तो देखिए अब यह term तो पूरा ही लेगा तो x square minus two x minus one is equal to zero अब यहाँ से x निकाल लिए तो उसके लिए आपको quadratic solve करना पोड़ेगा यह वाला formula minus b plus root over b square minus four a c upon two a root निकालने के लिए तो यहाँ से minus minus two plus minus root over b square that is minus two whole square ठीक है minus four b square minus four a c तो four one four और a कितना है one है यहाँ पर c कितना है बच्चो minus one है upon two a that is two ठीक अब इधर से हम लोग x देखें तो क्या मिलेगा two plus minus four plus four divided by two तो four plus four कितना बच्चो two eight तो उसमें से two root two बहार आ जाएगा न तो यहाँ सम्झो क्या लिखेंगे कि two plus minus two root two मतलब यहां से two बहार आ जाएगा अब इसको आप एक काम करें इसको जो है न तू से डिवाइड कर दीजिए तो one plus minus root two आएगा ठीक है तो अब यहां से हम लोग क्या करेंगे तो हम लोग सिर्फ positive वाला value consider करेंगे कि नेगेटिव आजाएगा x का value है न तो हम लोग वो consider नहीं करेंगे सिर्फ positive वाला value consider करेंगे और x क्या था tan theta था that means कि tan theta का जो minimum value है न यहां पर वह अपने पास क्या आया देखिए हम लोग के पास आ गया 1 प्लस root 2 आप इस ही tan theta के minimum value को उठा करके आपको कहां रखना है बच्चों इधर रखना है इस वाले में रखना है ठीक है तो यह 25 बाई 2 है into tan square theta तो आप रखेंगे यहां से u square is equal to 25 by 2 into tan square theta that is 1 plus root 2 whole square plus 1 divided by tan theta minus 1 that is 1 plus root 2 by 1 plus root 2 minus 1 तो यह तो cancel हो जाएगा अब इसको simplify करना पड़ेगा जो उपर में है squaring में तो यह हो जाएगा 1 plus root 2 के squaring करेगा तो 2 हो जाएगा और plus में 2 root 2 हो जाएगा 25 by 2 into 4 plus 2 root 2 by root 2. तो अब इधर से हम लोग 2 common करें, यहां से, तो यह 2 से cancel हो जाएगा. तो 25 into 2 plus root 2 by root 2. तो अभी यह आजाएगा बच्चो 25 और यह हो जाएगा 1 plus 2 by root 2. अभी जी 2 by root 2 एना सको simplify करोगे आब. ठीक है? 2 by root 2 का आब simplify कर दो. root 2 upon root 2 से, तो यह भी simplify कर का आपको मिल जाएगा? 25 into 1 plus root 2. और यह u square है, यह u square है. तो आपको u कितना मिल जाएगा बच्चो यहां से? 5 जीसे root के अंदर जाएगा ना? तो root के अंदर जाएगा तो 25 into 1 plus root 2. तो यह मिलेगा 5 root root 2 plus 1. तो यह option मैच कीजिए. कौन सा option होगा इसमें से बच्चो? देखें, option number 1 correct होगा यहां पर.